हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नोलेज हब, कैंसर ऐ वेवस्तित खानपान और ऐ नियमित दिन्चर्या की वज़े से सेंगडों नई बिमारिया पेदा होती है, कैंसर भी इनी में से एक है, कैंसर का इलाज जितना जल्दी हो सके करवा लेना चाहिए, नई तो इसमें मरीज की ज चली जाती है, राश्ट्रिय कैंसर संस्तान की रिपोर्ट के अनुसार वर्स 2016 में 16,85,210 अमेरिकियों में कैंसर डाइग्नोज किया गया था, यह का जा रहा है कि हमारे देश में भी कैंसर पहुंच रहा है, और इससे हर कोई प्रभावित होगा, जब तक प्रभावी तरीक से हम यह नहीं बता सकते कि हर प्रकार के कैंसर का कारण क्या होता है, तब तक हम सबसे आम लक्षणों को समझने की कोशिस कर सकते हैं, हमारे सरीर को जानने और उस पर ध्यान देकर हम कैंसर के लक्षणों को पहचान सकेंगे, कैंसर के लक्षण नमबर एक लगातार खासी आना सर्दी जुकाम के अलावा दूम्रपान करने वालों को खासी आती है लेकिन बिना किसी कारण से लगातार खासी आये तो ये फेपडो के कैंसर का सुरुवाती लक्षन हो सकता है और खासी के साथ खून आये गले में तकलिव हो खाना निगलने में परेशानी होने पर तूरंत डोक्टर से संपर करना चाहिए नमबर दो खून का बहना लगातार खून का बहना भी कैंसर का लक्षन हो सकता है अगर कैंसर की संभावना है तो इसके कारण खून मलाशे के द्वारा बाहर निकलता है यह कोलेन कैंसर का लक्षन है इसके साथ ही यदि मल मुत्र त्यागने के समय अगर पीड़ा होती है या मुत्र में खून की मुझूदगी पाई जाती है तो यह प्रोस्टेट कैंसर या डिम गरंती कैंसर के लक्षन हो सकते हैं ऐसी स्तिती में तूरंद डोक्टर से संपर्क करें नमबर तीन बदन दर्द होन या कमजोरी मैसूस होना काम की अधिक्ता से बदन में दर्द होना सामाइन यह है मगर लगातार पीठ में दर्द हो रहा हो यह कोलोरेक्टल या प्रोस्टेट कैंसर का कारण हो सकता है इसके अलावा कमबर के आसपास की मांच पेशियों में भी दर्द हो जरुद से ज़्यादा थकान लगती है तो यह भी कैंसर का सुर्वाती लक्षन हो सकता है नमबर चार रात में पसीना निकलना यदि रात में सोते समय पसीना अधिक निकलता है तो यह सरीर में किसी दवा के रियक्शन या सरीर के अंदर किसी इंफेक्शन का संकेत है यदि यही स्तिती कई हफ्तों तक बनी हुई है और पसीना निकलना बंद नहीं हो रहा है तो डोक्टर से संपर्क करना चाहिए नमबर पांच आतों में समिश्या आतों में सामाई ये समिश्या होना बड़ी बात नहीं है लेकिन आतों में समिश्या लगातार है तो ये कोलेंट या कोलोरेक्टल कैंसर का सुरवाती लक्षन हो सकता है डाइरिया और आपच की समिश्या इस लक्षन को दर्साते हैं इसके कारण पेट में गेस और पेट दर्द की समिश्या भी हो सकती है ऐसी स्थिति में डोक्टर से जाच जरूर करवानी चाहिए नमबर छे वजन कम होना अगर बिना किसी कारण के आपका वजन कम हो रहा है तो कैंसर का सुरुआती लक्षन हो सकता है भूक लगने में कमी होना बिना किसी प्रयास के सरीर का वजन चार से पांच किलो से ज़्यादा कम हो जाए तो ये कैंसर के प्रात्मिक लक्षन हो सकते हैं बताए गए सबी लक्षणों में कुछ भी होने पर तूरंत डोक्टर से संपर्क करें वीडियो पसंद आए तो इसे सर्य शेर जरूर करें तन्यवाद